Superconductors क्या है? आपने सुना होगा Superhuman Superman ऐसी conductor, arm conductor एक होता है Superconductor यह पिल्कुल सेम, इसकी कुछ extra properties है जो arm इंसान में नहीं हैं वो Superman में हैं, पिल्कुल extra जो arm conductor नहीं करता है, वो Superconductor करता है कैसे बनते है Superconductor? आप एक conductor लें Normal conductor उसका temperature क्या करें गिरादें तो उसकी resistance गर जाएगी और गिरादें तो ने क्रेटिकल तो जैसे उसकी resistance या resistivity जीरो जाएगी एक एक ऐसा टेमप्रेचर आएगा जब resistivity 0 हो जाएगी क्योंकि temperature गिर्ने से resistivity कम उत्ले थि designers को उसका उसकी खास temperature को क्या पूलते है critical temperature तो जैसे उसकी resistance या resistivity zero हो गई यह practical नहीं है temperature बहुत लोग करना पड़ता है इसका on maintain करेगा पर अगर हम कर दें तो बहुत low temperature पर ले जाए resistance almost zero हो गई तो material क्या कहलाएगा superconductor जब वो superconductor बन जाता है एक superconductor हो गया तुम उसके अंदर हलका सा current छोड़ दो कई साल तक current जाएगा नहीं उसमें से क्योंकि current को बखाने के लिए क्या चाहिए होगा resistance जब resistance ही नहीं होगी तो रोकेगा कौन तो कई साल तक उसके अंदर current रहेगा तो यह superconductor है तो इसको हम study नहीं करते है क्योंकि normal conditions में काम ही नहीं करता है हम conductors को study करते है पर ठीक है एक line में इसने बता दिया कि normal metals की resistivity ऐसे change होती है temperature के साथ बढ़ती है बढ़ती है और superconductor की critical temperature से नीचे तो resistivity क्या होती है zero होती ही नहीं है उसके बाद normal metal की तरह issue करती है अब यह graph सेम है लेकिन superconductor में critical के नीचे exist नहीं करती है उसमें तो करती है तो यह graph mark करने को आ सकते है और मैंने बता दिया कि superconductor में अगर current core छोड़ दिया जाए तो कई साल तक रहेगा और critical temperature is difficult to maintain आप में यह भी बता दिया अब critical temperature maintain करना बहुत मिश्किल है तो इसको study करना बंद करते हैं बंद ही नहीं करना करना होगा scientist करते रहेंगे हमारा काम अब एक effect है जिसको Messner effect पोलते हैं scientist का नाम है Messner effect उसने का जी देखो ऐसा है superconductor बन गे आप से जब एक conductor था जब normal conductor था और जब मैंने इसको magnetic field में रखा तो जैसे electric field को represent करने के लिए electric lines of force है magnetic field को represent करने के लिए magnetic lines of force हैं तो जब मैंने इसको magnetic field में रखा तो magnetic lines of force इसके अंदर से cross हो रही थी पर जब यह superconductor हो गया तो कोई भी line इसमें से cross ना हो सकी दूर-दूर से भाग गई तो superconductor के अंदर magnetic lines of force cross नहीं हो सकती इस effect को mister effect भूजते हैं ठीक आता निया paper में books में के मैंने भी लिख दिया आ जाए तो मैंने बता दिया क्या है और last property अगर superconductor बन गया आप से तो वो superconductor अब conductor नहीं रहेगा वो क्या बन जाएगा dielectric it will act like a dielectric ये भी property देखी गई है ठीक क्योंकि हमने इस रास्ते जाना नहीं इसको हम करते है close क्योंकि superconductor में काम ही नहीं हो ना बद दो line discuss करके इसको close करते हैं